Hello and welcome friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं carriage और Freight charges के बारे में। ठीक है, तो इसको हम कैसे अप्लाई करेंगे, किस ग्रुप में डालेंगे और कैसे इस पर gst कैलकुलेट होकर आएगा, इन्हीं सब की बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं टैली की इस वीडियो को। सबसे पहले tally erp nine को ओपन कर लेता हूं। यहाँ पर एक कंपनी युवराज एंड सन्स के नाम से पहले से अवेलेबल है हमारे पास। आज हम Freight charges की बात करने वाले हैं। तो यहाँ से चलते हैं अकाउंटिंग वाउचर में, we press कर लेता हूँ अकाउंटिंग वाउचर में जाने के लिए। परचेज में आ चुके हैं, यहाँ पर एंट्री बनानी है हमें, तो एंटर प्रेस किया, यहाँ पर सप्लायर का इनवॉइस नंबर डाला, एंटर प्रेस किया। यहाँ पे एक सितंबर डेट है, आप चाहे तो इसको चेंज भी कर सकते हैं एफ टू प्रेस करके। ठीक है, फिलहाल मैं यही रहने देता हूँ। यहाँ पर आ जाएंगे, यहाँ से आकर के यहाँ पर क्रेडिटर पार्टी का लेजर आ जाएगा, आ गया, एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस किया और यहाँ पर आ जाएंगे। अब यहाँ पर परचेज अकाउंट का लेजर आ जाएगा। यहाँ पर क्या करेंगे, यहाँ पर जो भी चीजें हम परचेज कर रहे हैं उसको ले लेंगे। जैसे मान लीजिए कि टेक्सटाइल परचेज कर रहे हैं, टाइल्स है, ठीक है, इसको हम परचेज कर रहे हैं, इसको हम मेन लोकेशन में रखेंगे और तो ये हमने ले लिया। यहां पर आने के बाद हमें क्या करना है, यहां पे हमें लगाना है Freight charges, यानी कि लेके आएगा तो उसका ढुलाई, माल ढुलाई का खर्चा भी लगेगा, तो उस कंडीशन में हमें वो खर्च भी देना होगा। तो उसके लिए हमें एक लेजर बनाना है फ्रेट एंड carriage के नाम से। ठीक है, तो फ्रेट एंड carriage के नाम से एक लेजर बना लेते हैं। यहाँ चार्ज, ठीक है, ये दे दिया, एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस किया, ये जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में। एंटर प्रेस किया, यहां पर आकर के और यहां पर चाहे तो आप गुड्स कर सकते हैं, एंटर प्रेस करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे और इसको एक्सेप्ट करा लेता हूं। ये एक्सेप्ट करा लिया। यहां पर अगर चाहे तो परसेंट में दे सकते हैं, फिलहाल हमें परसेंट में देने की जरूरत नहीं। कुल मिलाकर के ये जो टेक्सटाइल आया हुआ है जो कि छह सौ पीस है, इसको आ, मतलब आ, उठा करके रखवाने का जो हमने कॉस्ट खर्चा किया है, जो हमने आ, दिया है माल ढुलाई का चार्ज जो दिया है वो दिया है चौदह सौ रुपए। तो ये चौदह सौ रुपए यहां हमने लिख दिए, लिख दिया। अब ये तैंतीस हजार छह सौ में चौदह सौ ऐड हो जाएगा, तो ये जैसे ही ऐड होगा तो यहां हो जाएगा पैंतीस हजार। कुल मिलाकर कितना हो गया, पैंतीस हजार रुपए, यानी Freight charges भी इसमें ऐड कर दिया गया। अब एंटर प्रेस करके यहां पर सीजीएसटी एसजीएसटी का लेजर लगाते हैं। कैसे लगाएंगे, सीजीएसटी बहुत सिंपल है, सीजीएसटी लगा दिया, ठीक है, एसजीएसटी लगा दिया, ठीक है, तो यहां से एसजीएसटी भी लगा दीजिए। ये देखिए सीजीएसटी एसजीएसटी दोनों लगा दिया। यहां से अल्ट के साथ ए प्रेस कर लेते हैं टैक्स एनालिसिस देखने के लिए, ठीक है, कि Freight charges पे भी gst कैलकुलेट हुआ है या नहीं। तो यहाँ पे देखिए Freight charges पे भी नौ नौ परसेंट के हिसाब से gst कैलकुलेट हो गया है और टेक्सटाइल जो हमने परचेज किया था उस पे तो gst कैलकुलेट हुआ ही है। तो इस तरह से हम gst लगा सकते हैं Freight charges पे। उम्मीद करता हूं बात समझ में आई होगी कि Freight charges को किस ग्रुप में डाले डालना है, ये क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो आप शेयर कर सकते हैं इसे। Thank you for watching this video.